सर्वेभ्यो नमः। देववाणी संस्कृतम यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। मित्रों, देववाणी संस्कृतम संस्थानतः सर्वेषां कृते श्रावणी उपाकर्म पर्वणः संस्कृतदिवसस्य रक्षाबन्धनपर्वणश्च हार्दिकाः शुभाशयाः प्रेष्यन्ते। देववाणी संस्कृतम ऑनलाइन निःशुल्क संस्कृत शिक्षण संस्थान की तरफ से आप सभी के लिए श्रावणी उपाकर्म पर्व की, संस्कृत दिवस की और रक्षाबंधन पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं प्रेषित करते हैं। परमपिता परमेश्वर से आप सभी लोगों के उत्तम स्वास्थ्य, सुखमय, शांतिमय जीवन के लिए प्रार्थना करते हैं। परमपिता परमेश्वर आप सभी को अपार शक्ति सामर्थ्य प्रदान करे, जिससे आप सभी का जीवन सुखमय, शांतिमय और मंगलमय हो। आइए मित्रों, आज के इन तीनों पर्वों के अवसर पर थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। आज के ये तीनों पर्व ही पवित्र पर्व हैं, पढ़ने और पढ़ाने वालों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण पर्व है। हमारे अनेक पाठक महानुभाव श्रावणी उपाकर्म पर्व के विषय में कम जानते होंगे। संस्कृत दिवस के रूप में भी आज का ये हमारा पर्व मनाया, आज का दिन ये पर्व के रूप में मनाया जाता है और रक्षाबंधन पर्व के रूप में भी मनाते हैं। रक्षाबंधन पर्व तो सभी लोग जानते हैं, सभी लोग मनाते हैं। भारत देश के अंदर और भारत से बाहर रहने वाले जो भी हमारे भारतीय लोग हैं, सभी लोग मनाते हैं। बहुत ही अच्छा संदेश देने वाले पर्व। ठीक। श्रावणी उपाकर्म ये बहुत प्राचीनतम पर्व है, इसको वैदिक पर्व भी बोलते हैं। श्रावण मास की पूर्णिमा के दिन यह पर्व मनाया जाता है और ये बहुत प्राचीन काल से ऋषि मुनियों के समयों से लगातार मनाया जा रहा है। इसलिए सबसे प्राचीनतम जो पर्व है, वैदिक पर्व, वो है श्रावणी उपाकर्म पर्व।
श्रावणी उपाकर्म पर्व है, इस दिन हमारे जो आचार्य लोग होते हैं और ब्रह्मचारी अथवा ब्रह्मचारिणियाँ जो गुरुकुलों में, पाठशालाओं में रहते हैं, वो आज के दिन यज्ञ करते हैं, वेद मंत्रों का पाठ करते हैं, यज्ञोपवीत को नया धारण करते हैं, नया यज्ञोपवीत लेते हैं अथवा जो पुराना जो पहना हुआ है वो आज के दिन बदलते हैं मंत्रों के साथ। ये हमारी प्राचीन परंपरा है। वस्तुतः ये बहुत प्राचीन परंपरा है, वैदिक परंपरा। इस परंपरा के विषय में बताया जाता है कि प्राचीन समय में जो भी गुरुकुल थे, संस्कृत पाठशालाएं थी, वो जंगल में हुआ करती थी, नगरों से दूर हुआ करती थी। तो नगरों से दूर हुआ करती थी जंगल में, जो नगरवासियों के द्वारा गुरुकुल के लिए खान पान की सामग्री वहीं पहुंचा दी जाती थी। तो प्राचीन काल में जो मार्ग थे वो इतने पक्के मार्ग नहीं थे जंगल के लिए, जंगल में जो गुरुकुल बने हुए थे वहां पर जाने के लिए पक्के मार्ग नहीं थे। तो ये ये जो चार मास हैं बरसात के, हैं, जो इसको चातुर्मास्य भी बोलते हैं, ये जैनियों में अभी वर्तमान में बहुत प्रचलित है, चातुर्मास्य उनका चलता है। तो वस्तुतः चातुर्मास्य क्या है, ये वैदिक ही परंपरा है। इन चार मासों में जब बरसात होती है तो क्या होता है, जो आचार्य लोग थे जो जंगल में अपने पाठशालाओं में रहते थे, आश्रमों में रहते थे, तो जो मार्ग थे नगर तक आने के वो अवरुद्ध हो जाया करते थे, पानी से भर जाया करते थे, तो आना आने जाने में आ, आना जाना ही बंद हो जाया था, हो जाता था। तो वो क्या विचार करते थे, भाई अब वो बरसात आने वाली है, चलो अब आश्रमों से हम नगरों के पास चलते हैं, वहीं पर डेरा डालेंगे, धर्मशालाओं में या जो भी बगीचे आदि उस समय थे, तो वो नगरों के ग्रामों के समीप आ जाया करते थे। फिर वहीं पर उनके ग्रामवासी लोग थे, वो खाने पीने की सारी व्यवस्था कर दिया करते थे और उन आचार्यों के साथ में उनके विद्यार्थी भी रहते थे। अब आचार्य लोग जो थे वो उन, उन ऐसा विचार करते थे कि भाई हम ग्रामवासियों से सब कुछ सुविधा ले रहे हैं, सारी व्यवस्था हमारी ये कर रहे हैं, तो इनको भी हमें कुछ देना चाहिए। तो आचार्य लोग क्या दे सकते हैं, ज्ञान दे सकते हैं। तो वो भी क्या करते थे, इन चार मास में लगातार ग्रामवासियों के लिए, नगरवासियों के लिए प्रवचन किया करते थे।
अच्छी अच्छी मानव जीवन संबंधी बातें बताया करते थे, जीवन संबंधी बातें बताया करते थे और अपने जो शिष्य थे उनको भी पढ़ाते रहते थे। प्रवचन तो केवल एक घंटा या दो घंटे का करते होंगे, बाकी शेष समय में अपने विद्यार्थियों को पढ़ाया करते थे। तो आज आज जो श्रावणी पर्व है, श्रावण मास की जो पूर्णिमा है, उसी दिन पूर्णिमा अर्थात एक अच्छा दिन माना गया है, है? पूर्णता को प्राप्त होती है, जो चंद्रमा है पूर्णता को प्राप्त होता है, तो मनुष्य भी प्रार्थना करता है कि हमारा भी जीवन पूर्णता से प्राप्त हो। तो आज के दिन ही वो यज्ञ आदि करते थे और यज्ञोपवीत संस्कार का भी परिवर्तन करते थे, उसको बदलते थे। इसलिए इस पर्व को ब्राह्मणों का पर्व भी कहा जाता है। ब्राह्मणों का अर्थात विद्वानों का पर्व, जो पढ़ने पढ़ाने लिखाने का कार्य करते हैं उनका पर्व कहा जाता है। तो प्राचीन काल में ये लगातार इसी प्रकार से चलता था। अब सभी विद्यालय संस्कृत के हों चाहे किसी भी भाषा के विद्यालय हों, वो सभी विद्यालय नगरों में ही आ गए हैं, परंतु उस परंपरा को जीवित रखने के लिए आज भी उसी तरीके से ये पर्व मनाया जाता है। सभी आचार्य लोग यज्ञ करते हैं, यज्ञोपवीत बदलते हैं और वेद के मंत्रों का स्वाध्याय करते हैं, प्रवचन करते हैं। तो मित्रों, ये प्राचीन हमारी परंपरा थी, उस परंपरा को हम निरंतर आगे ले जा रहे हैं। तो आज के दिन हमें ये भी संकल्प करना चाहिए कि ये ज्ञान का पर्व है। हमें संकल्प ये लेना चाहिए कि हम प्रतिदिन कुछ न कुछ समय, थोड़ा चाहे थोड़ा समय, प्रतिदिन ज्ञान की वृद्धि के लिए, कुछ नया जानने के लिए अवश्य पढ़ें, सुनें। ये पर्व हमको ये भी प्रेरणा देता। हम दुकानदार हैं, हम अध्यापक हैं, हम इंजीनियर हैं, हम डॉक्टर हैं, कुछ भी हैं, परंतु हमें एक कार्य अवश्य करना चाहिए कि प्रतिदिन चाहे हमको 30 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट कुछ नया सीखने के लिए अवश्य देना चाहिए, तो हमारा ये मनुष्य जीवन सफल होगा। ठीक है, वस्तुतः हम तो आप सभी से यही निवेदन करेंगे कि आज श्रावणी उपाकर्म पर्व है, हमारी प्राचीन परंपरा है, वैदिक ज्ञान की परंपरा है, तो आप ऐसा संकल्प लें कि हम प्रतिदिन पांच पांच मंत्रों का पाठ करेंगे। कोई भी एक वेद आप उठा लीजिएगा, पहले ऋग्वेद उठा लीजिएगा, उसके पांच पांच मंत्रों का पाठ कीजिएगा प्रतिदिन। और हो सके तो उन पांच मंत्रों में से किसी एक मंत्र का अर्थ पर भी विचार कीजिएगा, अर्थ भी पढ़िए, तो ये पर्व हमारा सार्थक रहेगा, हमारी ज्ञान की परंपरा आगे बढ़ती रहेगी। दूसरा हमारा पर्व है मित्रों संस्कृत दिवस। आज के दिन संस्कृत दिवस के रूप में भी मनाया जाता है, सरकार के द्वारा ये दिवस घोषित कर दिया गया है। तो हमें एक संकल्प अवश्य लेना चाहिए कि हमें संस्कृत अपने जीवन में अवश्य सीखनी है। अधिक बहुत बड़ा विद्वान ना बने, परंतु सामान्य संस्कृत अवश्य सीखनी है। अब आपके मन में ऐसा प्रश्न आ सकता है कि संस्कृत कहाँ सीखें, कहाँ जाएं, हमारे तो बहुत सारे कार्य हैं, हम जा ही नहीं सकते। तो मित्रों, इसलिए देववाणी संस्कृतम संस्थान ने एक ऑनलाइन कोर्स बना दिया है, निःशुल्क त्रैमासिक कोर्स, जिसमें आपको पूरी जीरो लेवल से सामान्य संस्कृत का लेखन और पढ़ना, पढ़ करके समझना सिखा दिया जाता है। आपको कहीं नहीं जाना है, आपको एक पैसा भी खर्च नहीं करना है और आपको अपना संकल्प अपने गृह पर ही बैठे-बैठे पूरा कर लेना है। ठीक है, यूट्यूब चैनल पर कोर्स बना हुआ, अधिक जानकारी चाहिए आपको, उसका लिंक चाहिए तो प्लेलिस्ट में बनी हुई है, प्रारंभिक रचनानुवाद कौमुदी न्यू कोर्स। फिर भी आपको कोई कठिनाई होती है तो आप देववाणी संस्कृतम संस्थान के व्हाट्सएप नंबरों पर संपर्क कर लीजिएगा। सभी नंबर डिटेल चैनल के डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो आज आप सभी से हम ये भी निवेदन करेंगे कि संस्कृत दिवस के रूप में आज हम इसे मनाएं और यही संकल्प लें कि यदि हम संस्कृत भाषा नहीं जानते हैं तो हम संस्कृत भाषा को अवश्य सीखेंगे। अपने जीवन में तीन मास तो निकाल ही सकते हैं, तीन मास पूरे भी नहीं निकालने, तीन मास आपको एक एक घंटा देना है बस, इतना तो कर सकते हैं, इतना तो हमें संकल्प लेना चाहिए। यदि हम भारतीय हैं तो, हम हिंदू हैं तो, हम सनातनी हैं तो, हम वैदिक हैं तो।
तीसरा पर्व है मित्रों हमारा रक्षाबंधन पर्व। रक्षाबंधन पर्व एक भाई और बहन का पर्व है। वस्तुतः ये बहुत प्राचीन नहीं है, लगभग एक हज़ार वर्ष से ये प्रचलन में आया है। ये पर्व तो लाखों वर्षों से चल रहा है, लाखों वर्षों से, लाखों के करोड़ों वर्ष भी कह सकते हैं। और ये पर्व भी नया है, सरकार के द्वारा घोषित है इसलिए। परंतु ये पर्व भी अधिक प्राचीन नहीं है, लगभग एक हज़ार या बारह सौ वर्ष पुराना है। परंतु ये एक अच्छा पर्व है, पवित्र पर्व है, समाज में शांति लाने वाला पर्व है, हमारे अंदर पवित्रता को उत्पन्न करने वाला ये पर्व है। इस पर्व के विषय में हम थोड़ी सी आपसे चर्चा करना चाहेंगे कि ये पर्व एक भाई और बहन के रिलेशन को बताने वाला पर्व है। हमारी बहनें अपने भाइयों की कलाई में राखी, ये रक्षा सूत्र बांधती हैं, रक्षा राखी बांधती हैं और हमसे निवेदन करती हैं, अर्थात हमें ये बताना चाहती हैं कि भाई आपको हमारी रक्षा करनी है। ये बहुत ही पवित्रता लाने वाला पर्व है। परंतु यहाँ पर हमको ये ध्यान रखना है कि जिस बहन ने हमको राखी बांधी है, केवल किसी एक बहन ने या दो बहन ने, उन दो बहनों की रक्षा करने का ही पर्व नहीं है। दो बहनों ने तो इस देश की करोड़ों बहनों का प्रतिनिधित्व करके हमारी कलाई में ये राखी बांधी है। उस एक या दो बहन ने सभी बहनों की रक्षा के हेतु ये राखी बांधी है। इसलिए कहीं पर भी किसी भी बहन पर कोई आपत्ति आए तो हमारा रक्षा करना कर्तव्य है, ये ध्यान दीजिए। केवल एक बहन या दो बहन तक सीमित मत रखिए, ध्यान दीजिएगा। सनातन वैदिक पद्धति हमें क्या संस्कार देती है? सनातन वैदिक पद्धति हमको ये संस्कार देती है, हमको ये सिखाती है कि संसार में हमारी आयु की जो भी हमारे से थोड़ा छोटी या बड़ी जो भी स्त्रियाँ हैं, वो सभी हमारी बहनें हैं।
विवाह हो जाने के बाद केवल एक स्त्री जो अपनी धर्म पत्नी है उसको छोड़ करके हमारे समकक्ष आयु की जो भी स्त्रियाँ हैं वो सभी हमारी बहनें हैं। हमारी सनातन पद्धति, हमारी सनातन संस्कृति ये सिखाती है, ध्यान रखिएगा। और आप विचार कीजिएगा, जब हमारे मन में ये विचार आता है कि ये सभी हमारी बहनें हैं, तो हमारे मन में कभी भी उनके प्रति कुविचार नहीं आ सकते हैं। कभी भी हमारे अंदर कामुकता नहीं आ सकती है। हमारे अंदर हमेशा उन बहनों के प्रति एक पवित्र भाव उत्पन्न होगा। हम कभी भी गलत कार्य करने का विचार ही नहीं कर सकते। तो ये पर्व हमको ये भी शिक्षा देता है कि हमें यदि हमारा विवाह हो गया है तो केवल अपनी धर्म पत्नी को छोड़ करके हमारी समकक्ष आयु की जो बहनें स्त्रियाँ हैं वो सभी हमारी बहनें हैं, उनकी रक्षा करना हमारा परम कर्तव्य है। चाहे वो किसी भी धर्म को मानने वाली हो, चाहे किसी भी संप्रदाय को मानने वाली हो, चाहे वो किसी भी देश की हो, वो हमारी बहन है। ये हमारी सनातन पद्धति हमें सिखाती है। तो इसको हमें बचाना है, अपने बालक और बालिकाओं को, अपने विद्यार्थियों को ये संदेश देना है। जो समाज में गलत घटनाएँ घटित हो रही हैं उसका कारण आप सभी जानते हैं। उसका कारण है, क्या कारण है? उसका कारण यही है कि हमको विद्यालयों में वर्तमान समय में, प्राचीन काल में क्या करते थे हमारे गुरुजन, हमारे अभिभावक हमें सिखाते थे कि बेटा तुम्हारी समान आयु की जो भी बालिकाएँ हैं वो सभी तुम्हारी बहनें हैं। और बालिकाओं को क्या सिखाया जाता था कि बालिका है बेट, बेटियों, तुम्हारी आयु के जो भी लड़के हैं वो तुम्हारे भाई हैं। जब ये बात हमें बचपन में सिखाई जाती है, घर में सिखाई जाती है, विद्यालयों में सिखाई जाती है, तो हमारा, हमारे अंदर आपस में एक पवित्र संस्कार उत्पन्न होता है, पवित्र विचार हमारे अंदर एक दूसरे के प्रति रहते हैं। हमारे अंदर कामुकता नहीं आती है, हम किसी बहन के साथ गलत कार्य करने का कभी विचार ही नहीं कर सकते। और वर्तमान में इसका विपरीत हो रहा है। आज के हमारे विद्यालयों में गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड की बहुत घातक परंपरा चल पड़ी है। आप विचार कीजिएगा, जब हम किसी स्त्री के साथ में बहन का रिश्ता जोड़ते हैं तो हमारे अंदर किस प्रकार के विचार आते हैं, और हम किसी स्त्री के साथ में यदि गर्लफ्रेंड का रिश्ता जोड़ते हैं तो हमारे अंदर किस प्रकार के कामुकता के विचार आते हैं। आप स्वयं परीक्षण कर सकते हैं। यदि एक स्त्री या कोई बालिका, कोई लड़की किसी लड़के के प्रति उसको बॉयफ्रेंड की दृष्टि, बॉयफ्रेंड का रिश्ता बनाती है तो उसके अंदर किस प्रकार के विचार आते हैं, और वही लड़की यदि उस लड़के से भाई का रिश्ता बनाती है तो किस प्रकार के विचार आते हैं, समझ लीजिए। सनातन वैदिक संस्कृति के द्वारा दिया गया जो संस्कार है वो पवित्र करने वाला है, और जो आज पाश्चात्य संस्कृति के द्वारा दिया जा रहा है हमारे बालक और बालिकाओं को जो संस्कार, कुसंस्कार, संस्कार नहीं कुसंस्कार, वो हमारे मन को, हमारी आत्मा को मलिन करने वाला है, हमारे कृत्यों को मलिन करने वाला है, हमें अधोगति को ले जाने वाला है, समाज में भय पैदा करने वाला है। कितनी दुखद घटनाएँ घटित हो रही हैं समाज में। तो मित्रों, हम सभी को इस पर्व के साथ में, रक्षाबंधन पर्व के साथ में इसका भी व्यापक रूप से प्रचार प्रसार करना है कि हमें अपने बालक बालिकाओं को, बेटी और बेटों को ये सिखाना है कि आपके आयु के जो यदि लड़के हैं तो वो आपके भाई हैं, और यदि लड़के हैं तो वो सभी आपकी बहनें हैं। तो ये घटनाएँ घटित नहीं होंगी। एक लड़की को कहीं भी जाने में कोई भय नहीं होगा, क्योंकि उसे ज्ञात है कि ये सभी मेरे भाई हैं, और कोई भी बहन अपने भाई से भय नहीं करती। ये ध्यान रखिएगा। तो आइएगा इस पर्व पर हम राखी बंधवाएं। तो एक बहन यदि हमें राखी बांधती है तो वो करोड़ों बहनों का प्रतिनिधित्व करके हमें बांध रही है। करोड़ों बहनों की रक्षा करना हमारा परम कर्तव्य है। ये संकल्प लें मित्रों।
चलिएगा तो मित्रों, ये थोड़े से विचार मैंने आपके समक्ष रखे हैं। संस्कृत दिवस हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, श्रावणी उपाकर्म भी हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, समाज की दृष्टि से रक्षाबंधन पर्व भी हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तीनों पर्वों को हम इस दृष्टि से मनाएं, सोद्देश्य बनाएं कि इनसे हमारा स्वयं का जीवन, समाज का स्तर अच्छा हो, आगे बढ़े, समाज में शांति का वातावरण हो, समाज में भय का भय उत्पन्न ना हो, हमारी बहनें सुरक्षित अपने आप को महसूस करें। इस प्रकार के संस्कारों को देकर के लोगों में हमें इस प्रकार का वातावरण बनाने का पुरुषार्थ करना है। यही हमारे इन तीनों पर्वों की सार्थकता है। और प्रतिदिन स्वाध्याय करें और संकल्प लें कि हम संस्कृत अवश्य सीखेंगे। चलिएगा, आज का पर्व हमारे लिए बहुत ही प्रेरणादायक है, इनसे हम अवश्य प्रेरणा लें। आप सभी के लिए पुनः एक बार हम परमपिता परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं, हे परमपिता परमेश्वर, आप हम सभी को इतना शक्ति और सामर्थ्य प्रदान कीजिएगा कि हमारा जीवन सुखमय और शांतिमय हो, हमारा जीवन मंगलमय हो, हम हमेशा सन्मार्ग पर ही चलते रहें, कभी भी हम कुमार्ग का आचरण ना करें। हम समाज के लिए एक प्रेरणा बने, समाज के एक आदर्श बने, हम ऐसा उच्च मार्ग का आचरण करें जिससे समाज हमारे पीछे चलने के लिए प्रेरित हो। ओम शांति शांति शांति।